नमस्कार दोस्तों, MP पटवारी आपकी बारी यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। कल हमने क्या टॉपिक कंप्लीट कर लिया था? Decimal and fraction. Decimal and fraction complete कर लिया था, लेकिन आज के शेड्यूल में क्या डाला हुआ है? फ्रैक्शन। जैसा कि हमने कल ही फ्रैक्शन कंप्लीट कर लिया था, तो आ, तो कल फ्रैक्शन कंप्लीट करने के बाद आओ चलो इसका थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि आज फ्रैक्शन टॉपिक डला हुआ है तो इसी बहाने रिवीजन हो जाएगा। रिवीजन मस्ट है, बहुत ज़रूरी है चीज़ों को ज़्यादा देर तक याद रखने के लिए, ठीक है। तो हमने फ्रैक्शन कितने तरह के पढ़े थे आप लोगों को याद है क्या? फ्रैक्शन हमने तीन तरह के पढ़े थे। कौन कौन से फ्रैक्शन पढ़े थे? सिंपल फ्रैक्शन हो गया, दूसरा कौन सा पढ़ा था? डेसिमल फ्रैक्शन, और तीसरा हमने क्या पढ़ा था? Continued fraction. Continued fraction. अगर मैं डेसिमल फ्रैक्शन की बात करूँ तो हमारे पास डेसिमल फ्रैक्शन कौन था? 0.45। ये कैसा फ्रैक्शन है? ये कैसा फ्रैक्शन है? डेसिमल फ्रैक्शन है। 1.25 ये भी हमारा कैसा है? डेसिमल फ्रैक्शन है, ठीक है। कुछ लोगों को शायद डेसिमल, जैसे हमने जब रिकरिंग डिजिट वाला क्वेश्चन लिया था उसमें अगर किसी को कोई प्रॉब्लम है तो एक बार मैं फिर से एक्सप्लेन किए देता हूँ। आइए देखते हैं। जैसे मेरे पास लिखा हुआ है क्या, 0.45 बार, ठीक है। इसको मुझे किस पे कन्वर्ट करना है? P अपॉन Q में। इसको मुझे किस में कन्वर्ट करना है? P अपॉन Q में। तो कैसे कन्वर्ट करेंगे? देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है, इस बार को जो है भूल जाना है। बार जो लगा सबसे पहले आपको लिखना है forty five, forty five upon, upon में क्या लिखना है? 45 अपॉन में जितने अंकों के ऊपर बार लगा है, कितने अंकों के ऊपर बार लगा है, यहाँ पे दो अंकों के ऊपर बार लगा है, तो उतनी बार आपको क्या लिख देना है, नाइन नाइन लिख देना है। और इसी तरह से आप क्या कर सकते हैं, नॉन रिकरिंग डिजिट को पी अपॉन Q के फॉर्म में कन्वर्ट कर सकते हैं। ये तो था हमारा पहला केस। दूसरा केस देख लेते हैं, 0.456 और 56 के ऊपर बार, ठीक है। अगर ऐसा क्वेश्चन हमारे पास आ जाए तो आप कैसे इसको हैंडल करेंगे? देखिए, सबसे पहले जो हमारे पास अंक लिखा है उसको लिख लीजिए 456, फिर उसमें माइनस करना है जिस अंक के ऊपर बार नहीं लगा है, और बार किस पे नहीं लगा है हमारे, 4 पे नहीं लगा है, तो 4 यहाँ पे क्या करेंगे हम, माइनस कर देंगे, ठीक है। चलिए 4 माइनस कर दीजिए, यहाँ पे, यहाँ पे 4 माइनस कर देंगे और अपॉन में, अब यहाँ पे थोड़ा गौर कीजिएगा, यहाँ पे गौर कीजिएगा, जितने अंकों के ऊपर बार है उतनी बार लिखिए 9, और जितने अंकों के ऊपर बार नहीं है उतनी बार लिखिए क्या, 0, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, ये हमारे पास एक फॉर्मेट बन के तैयार हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन हमारे पास क्या है। एक और क्वेश्चन देखे लेते हैं। जैसे हमारे पास क्या है, four point four point five six, four point five six bar. तो हमें अगर ऐसा क्वेश्चन दिया हुआ है, इसको हमें किस में कन्वर्ट करना है, P अपॉन Q में अगर कन्वर्ट करना है तो कैसे कर सकते हैं। देखिए 4 तो हमारा अलग दुनिया का काम हो गया, वो तो इंटीजर है, ठीक है, उसको दशमलव के इधर वाले अंकों को छोड़ दीजिए, ठीक है, इधर वाले, प्लस इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, 0.56 बार लिख सकता हूँ। तो 0.56 बार को अगर मुझे कन्वर्ट करना है तो मैं क्या लिखूंगा, fifty six upon ninety nine, और उसमें क्या ऐड कर दूंगा, 4 ऐड कर दूंगा। अगर आप इसको सॉल्व कर लेंगे तो बड़ी आसानी से इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। इतनी बात समाप्त हुई, इतनी बात समाप्त हुई। आइए चलिए कुछ और बातें कर लेते हैं, आइए कुछ और बातें कर लेते हैं। और हमारे पास क्या है, देखिए जब कभी भी, जब कभी भी, अब देखिए थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव बातें हो जाए, ठीक है। जब कभी भी आपके पास कोई ऐसा भिन्न आ जाए या आपको आरोही क्रम में बताना हो। जैसे देखिए कल मैंने क्या बोला था, जैसे चार बटे सात और पाँच बटे तेरह, इन दोनों के बीच में अगर मैं क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कंपैरिजन करूँ तो कौन सी संख्या बड़ी हो जाएगी, तो सात पचे पैंसठ और तेरह चौको बावन, ठीक है ना, सात सात पना पैंतीस, सॉरी सात पना पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, और ये हमारे पास क्या हो जाएगी, तेरह चौको बावन। तो बावन हमारे पास बड़ा है, it means क्या हो जाएगा हमारे पास फोर बाई सेवन बड़ा हो जाएगा। लेकिन क्वेश्चन ये है, लेकिन क्वेश्चन ये है कि जब बहुत सारी भिन्न हमारे पास आ जाएंगी तो हम उनको आरोही या अवरोही क्रम में कैसे एडजस्ट करेंगे। आओ एक बार उसको भी क्या करते हैं, सीख लेते हैं। आओ इसको एक बार भी क्या करते हैं, सीख लेते हैं। चलो तो कैसे एडजस्ट करेंगे आओ देखते हैं। चलो जैसे हमारे पास क्या है छः बटे सात, देखो जैसे हमारे पास क्या है छः बटे सात और सात बटे आठ, तीसरी से आठ बटे नौ और नौ बटे दस। सबसे बड़ी तथा सबसे छोटी भिन्न का योग ज्ञात करना है, ठीक है। इसमें सबसे बड़ी और सबसे छोटी भिन्न का योग, इसमें स्मॉलेस्ट प्लस बिग बिगेस्ट, ठीक है, इनका योग हमें ज्ञात करना है, ठीक है। तो हमें इसमें सबसे स्मॉल और सबसे बिग कैसे मिलेंगे, जैसे देखिए दो दो का कंपैरिजन करते जाइए। जैसे पहले इन दोनों भिन्न को लीजिए, सात सता उनचास और आठ अठाई चौंसठ, मतलब ये वाली जीत गई, ये वाली क्या हो गई, जीत गई। एक बार फिर देख लीजिए, एक बार फिर देख लीजिए, देखिए सात सता उनचास, यहाँ पे क्या आ जाएगा उनचास, और आठ आठ छंग अड़तालीस, सात सता उनचास और आठ छंग अड़तालीस, तो हमारे पास कौन सी जीत गई, ये वाली जीत गई, ठीक है ना, ये वाली संख्या हमारे पास क्या हो गई, जीत गई। तो अब हम क्या करेंगे, तो देखिए ये वाली हमारे पास कौन सी संख्या जीत गई, ये वाली संख्या जीत गई, यानी ये हमारे पास बड़ी हो गई। इन दोनों का कंपैरिजन खत्म हुआ। अब इसका कंपैरिजन किससे कर दीजिए, इससे कर दीजिए, ठीक है ना। तो आठ अठाई चौंसठ, आठ अठाई चौंसठ, और इसको यहाँ से मिटा दीजिए, आठ अठाई चौंसठ, और हमारे पास कितना हो जाएगा, नौ सत्ते तिरसठ, नौ सत्ते तिरसठ। इस बार कौन सी जीत गई, ये वाली जीत गई। अब इसको भी भूल जाइए, इस वाली संख्या को भी भूल जाइए, ये इन दोनों को भूल जाइए, ये सबसे बड़ी हो गई। अब इन दोनों का कंपैरिजन कर दीजिए, इन दोनों का कंपैरिजन कर दीजिए, इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, दस अट्ठे अस्सी और नौ नमा इक्यासी, दस अट्ठे अस्सी और नौ नमा इक्यासी, तो हमारे पास सबसे बड़ी संख्या कौन हो गई, इक्यासी। इसका मतलब, इसका मतलब हमारे पास सबसे बड़ी संख्या कैसे कौन सी निकल के आ गई, नौ बटे दस जो है हमारे पास सबसे बड़ी संख्या निकल के आ गई, जिसका मान होता है ज़ीरो पॉइंट नाइन, ठीक है ना। चलो ठीक है, तो सबसे बड़ी संख्या हमारे पास निकल के आ गई। एक बार फिर देख लेते हैं, एक बार फिर देख लेते हैं क्या किया हमने, एक बार पूरी संख्याओं को फिर से देख लेते हैं। देखिए हमारे पास क्या थी, ये सारी संख्याएं थी। हमें क्या करना है, दो दो संख्याओं का क्या करना है, कंपैरिजन करते जाना है, दो दो संख्याओं का। कैसे, पहले इन दोनों का करिए, इन दोनों का कंपैरिजन किया तो आठ छंग अड़तालीस और सात सत्ता उनचास, आठ छंग अड़तालीस और सात सत्ता उनचास। तो कौन सी हमारी संख्या जीत गई? हाँ, कौन सी हमारी संख्या जीत गई? ये वाली संख्या हमारी जीत चुकी है, ठीक है। फिर इन दोनों का कंपैरिजन कर दीजिए, नौ सत्ते तिरसठ, नौ सत्ते तिरसठ। अब यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, ये वाली संख्या को डिलीट कर दीजिए क्योंकि ये बड़ी निकल के आ गई। और नौ सत्ते हम क्या लिख देंगे, तिरसठ और आठ अठाई चौंसठ, ठीक है ना, आठ अठाई चौंसठ। तो अब हमारे पास कौन सी संख्या जीत चुकी है, अब हमारे पास ये वाली संख्या जीत चुकी है। तो अब हम इसको यहाँ पे मार्क कर लेंगे और इन दोनों का कंपैरिजन करेंगे। आठ दाहम अस्सी और नौ नमा इक्यासी। तो हमारे पास कौन सी संख्या जीत चुकी है, ये वाली संख्या जीत गई है। तो ये वाली संख्या हमारे पास क्या हो जाएगी, सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी। और सबसे छोटी संख्या हमारे पास कौन सी हो जाएगी, जिस तरह छः बटे सात। तो हम क्या करेंगे, छोटी छः बटे सात प्लस नौ बटे दस करके इसको जोड़ के हम इसका आंसर इजीली फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। इतनी बात आपको समझ के आई। और अगर मान लीजिए, मान लीजिए अगर आपके पास कोई ऐसा क्वेश्चन आ जाए कि चार बटे चार बटे सात और पाँच बटे तेरह, पाँच बटे तेरह, चार बटे सात और पाँच बटे तेरह, फिर हमारे पास कौन सा है, सात बटे अठारह, सात बटे अठारह, सात बटे आठ, सॉरी सात बटे आठ, और फिर हमारे पास क्या है, तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच और ग्यारह बटे तेरह हमारे पास ये है, ठीक है। अब इसको आपको किस में लिखना है, आरोही क्रम में लिखना है, यानी बढ़ते क्रम में लिखना है। अब इतनी सारी में कैसे पता लगाएं कि किसके बाद कौन सी बड़ी है, तो इसके बाद फिर कौन सी मेथड लगा दीजिए, डिफरेंस मेथड का यूज़ करिएगा। देखिए इनके बीच में डिफरेंस कितना है, तीन है, ठीक है। इनके बीच में डिफरेंस कितना है, और इनके बीच में डिफरेंस कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा। इनके बीच में डिफरेंस कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा, ठीक है ना, आठ हो जाएगा। और इनके बीच में डिफरेंस कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। इनके बीच में डिफरेंस दो हो जाएगा और इनके बीच में डिफरेंस भी क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली सिंपली आपको क्या करना है, थ्री एट और जितने भी डिफरेंस है वन और टू और टू, इनका सबका क्या ले लेना है आपको, एलसीएम। इनका सबका आपको क्या लेना है, एलसीएम ले लेना है, ठीक है ना। इन सब आपको क्या ले लेना है, एलसीएम ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए। और फिर क्या करेंगे आप, एलसीएम लेने के बाद सबके अंश को, सबके अंश को इससे क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। और जितना बचेगा, जितना देखिए सबके डिफरेंस को आप क्या करेंगे, तीन से, जैसे इसका एलसीएम कितना आ जाएगा, इसका एलसीएम आठ दूनी सोलह, तीन तीन को तीन, तीन दूनी छः, तीन तीन नौ, तीन चौक बारह, तीन पचे पंद्रह, तिछंग अठारह, आठ त्रिक चौबीस, चौबीस ले लीजिए। एलसीएम इसका कितना ले लीजिए, चौबीस ले लीजिए, ठीक है। एलसीएम सौ चौबीस ले लीजिए, तो ये सारे इससे डिवाइड हो जाएंगे। आप देखिए एलसीएम चौबीस लेने के बाद आपको क्या करना है, इसको तीन से डिवाइड करना है। पहला डिफरेंस हमारे पास क्या है, पहला डिफरेंस है हमारे पास तीन है, ठीक है ना।
पहला डिफरेंस हमारे पास तीन है तो इसको क्या करना है, तीन से डिवाइड करें, तीन अठे चौबीस और आठ है, आठ को किससे मल्टीप्लाई करना है, आठ चौक बत्तीस से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है, आठ चौक बत्तीस, ये हमारे पास पहला आ गया। फिर हमें क्या करना है, आठ से डिवाइड करिए, आठ त्रिक चौबीस, पाँच तीन पंद्रह, ये देखिए अब देखिए बत्तीस इसमें आया, इसमें पंद्रह आया, यानी ये वाली भिन्न इन दोनों से बड़ी है। और जिसमें, जिसमें जो भी आता जाएगा तो जो सबसे बड़ा, जैसे अब इसमें एक का डिफरेंस है तो चौबीस गुणे सात, तो यहाँ पे तीसरे पे क्या आ जाएगा, चौबीस गुणे सात, ये देखिए एक का डिफरेंस है तो चौबीस गुणे सात आ जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अगला देखिए तीन बटे पाँच, तीन बटे पाँच है, इनके बीच का डिफरेंस कितना है, दो है, दो से करेंगे तो बारह, बारह तिहाई कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, बारह तिहाई छत्तीस आ जाएगा, ठीक है। और फिर उसके बाद दो का दो, इस, इस दो को देखिए, दो से बारह तो ग्यारह गुणे बारह, ग्यारह गुणे बारह कितना आ जाएगा, वन टू थ्री, ये आ जाएगा। अब इनको सबको आप क्या करेंगे, कंपैरिजन कर लेंगे, जो बड़ा होगा वो भिन्न सबसे बड़ी होगी और जो छोटा होगा वो भिन्न सबसे छोटी होगी, ठीक है। तो इस तरह से आप करके इसका कंपैरिजन कर सकते हैं। आइए कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी देख लेते हैं जो हमारे पास आए हुए हैं। जैसे ये है हमारे पास क्वेश्चन, ये अपॉन में नहीं है, इसको, इसको यहाँ से हटा दीजिए, ये अपॉन में नहीं है, सिर्फ zero point zero one three का वर्ग आपसे पूछा हुआ है। ये पटवारी का, पटवारी का नौ दिसंबर शिफ्ट सेकेंड का क्वेश्चन है। आइए इसको डील करते हैं, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें कुछ नहीं करना है। देखिए आपको सबसे पहले तेरह का स्क्वायर, तेरह जीरो पॉइंट क्या लिखा हुआ है, zero point zero one three, zero point zero one three लिखा हुआ है। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, तेरह बटे तेरह बटे एक दो तीन, तीन अंक पहले दशमलव है तो यानी हम इसमें क्या लगाएंगे, तीन जीरो लगा देंगे, ठीक है ना। जीरो लगाने के बाद इसका हम क्या करेंगे, स्क्वायर कर देंगे, तो तेरह तेरह हम वन सिक्स नाइन हो जाएगा और अपॉन कितना हो जाएगा, एक हज़ार और ये तीन बार, ठीक है। ये देखिए चार बार कर दिया हमने, ठीक है। अब इसको क्या करिए, ट्रांसफ़र कर दीजिए। ट्रांसफ़र करेंगे, कैसे ट्रांसफ़र करेंगे, देखिए क्या करिए, zero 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 one six nine ऐसे लिख सकते हैं आप इसे, zero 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 one six nine. अब इस पर देखिए कितने ज़ीरो है हमारे पास, एक दो तीन चार पाँच छः जीरो है, तो दशमलव यहाँ से कहाँ लगा दीजिए, इधर लगा दीजिए छः अंक बाद, तो एक दो तीन चार पाँच छः, तो यहाँ पे हमारे दशमलव आ जाएगा, तो मतलब zero point zero point zero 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 one six nine इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। तो zero point zero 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 one six nine और ये हमारा सी ऑप्शन इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है ना। तो हमारे पास कितना हो गया, zero point zero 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 one six nine, ठीक है। तो बहुत ही सरल क्वेश्चन है। आइए दूसरा क्वेश्चन भी समझ लेते हैं हमारे पास क्या है। देखिए ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन नाइन दिसंबर और शिफ्ट सेकंड का, हालांकि इसको आप सिंप्लीफिकेशन में भी इस क्वेश्चन को ले सकते हैं, लेकिन इसमें भी दशमलव यूज हुआ था इसलिए मैंने इसको यहाँ पे लिख लिया। पटवारी का ही क्वेश्चन है। अब देखिए इसमें क्या करना है कि जब भी कभी भी कोई संख्या, जब भी कभी भी जैसे नाइन पॉइंट, जैसे नाइन पॉइंट फाइव लिखा हुआ है, ठीक है, इसको अगर मैं दस से गुणा करूंगा तो एक जीरो है तो ये दशमलव कहाँ खिसक जाएगा, एक पॉइंट इधर खिसक जाएगा और ये संख्या क्या बन जाएगी हमारी, पंचानवे बन जाएगी। इसी तरह से इसी कॉन्सेप्ट का यूज़ करिए तो देखिए यहाँ पे हज़ार के तीन जीरो हैं, ठीक है, और यहाँ दस का एक जीरो है। अगर मैं इन चारों जीरो को कंक्लूड इंक्लूड कर लूँ तो ये जो हमारे पास zero point zero nine six seven है, इससे यहाँ से हम पॉइंट हटा के इसको हम पूरा पूरा लिख पाएंगे कि नहीं, नाइन नाइन सिक्स सेवन लिख सकते हैं। सब कुछ हटा दीजिए, इन दोनों को भी हटा दीजिए। क्यों? क्योंकि हमने इसका और इसका मल्टीप्लाई किससे कर दिया, इससे कर दिया, ठीक है। और ये जो हमारा सौ है, इस सौ का मल्टीप्लाई इससे कर दीजिए तो ये हमारे पास पूरा का पूरा अंक बन जाएगा और ये दशमलव क्या हो जाएगा, हट जाएगा। दशमलव भी क्या हो जाएगा, हट जाएगा। तो हमारे पास कितने अंक बचे, हमारे पास देखिए nine six seven, nine six seven और नाइन सिक्स सेवन, तीन बार हमारे पास नाइन सिक्स सेवन बना, जिसकी वजह से हमारा बी ऑप्शन आंसर हो जाएगा कि नाइन सिक्स सेवन की पावर हमारे पास क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है, एक बार में समझ में आ जाना चाहिए। चलिए आइए अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। वन पॉइंट टू का वर्ग बताना है, सेम वही प्रोसीजर है, आपको क्या करना है, बारह बटे क्या लिखना है, दस लिखना है, ठीक है। और बारह का स्क्वायर कितना होता है, एक सौ चौवालीस होता है, और दस दाम कितना होता है हमारे पास सौ। तो दो अंक बाद दशमलव खिसका दीजिए तो हमारे पास कितना हो जाएगा, सी ऑप्शन। तो वन पॉइंट फोर फोर इसका हमारा क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर हो जाएगा। चलिए आइए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी क्या है हमारे पास, देखिए संख्याओं को क्या करना है, संख्याओं को बढ़ते हुए क्रम में लिखना है, बढ़ते हुए क्रम में व्यवस्थित करना है। ये भी हमारा प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन है, बारह दिसंबर शिफ्ट पहला का क्वेश्चन है, ठीक है ना। तो आइए चलिए इसको भी देख लेते हैं जल्दी से, एकदम रिवीजन क्लास है, रिवीजन मोड में एकदम देख लीजिए, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं इसमें क्या करना है। कल ही मैंने आप लोगों को समझाया था कि जब कभी भी, जब कभी भी आपको अंश बराबर हो, अंश जब बराबर दिया हो, अंश, अंश जब बराबर दिया हो तो जब कौन सी भिन्न सबसे बड़ी होती है, तो जिस भिन्न का हर जब कभी भी अंश बराबर हो तो जिस भिन्न का हर सबसे छोटा है वो हमारी क्या हो जाती है, वो हमारी क्या हो जाती है, सबसे बड़ी, सबसे बड़ी भिन्न बन के सामने आ जाती है, ठीक है ना। तो जैसा कि मैंने कहा था, जब कभी भी अंश हमारा समान होता है, अंश हमारे समान होते हैं तो हम किसको देखते हैं, हर को देखते हैं, यानी डिनोमिनेटर को देखते हैं। और इस टाइप के क्वेश्चन में जब कभी भी डिनोमिनेटर जितना छोटा होता है, संख्या हमारी क्या होती है, वह भिन्न हमारी उतनी बड़ी होती जाती है। तो देखिए सबसे छोटा डिनोमिनेटर क्या है, दो है हमारे पास, तो ये सबसे बड़ी, उससे, उससे बड़ा हमारे पास डिनोमिनेटर क्या है, ये, ये तीन है हमारे पास, तो ये एक बटे दो से छोटी, और इसी तरह ये दोनों एक दूसरे से छोटी होती जाएंगी। इस प्रकार इसका क्या ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा और इसको हम बढ़ते क्रम में लिख देंगे। तो हमारी सबसे छोटी संख्या वो एक बटे पाँच, एक बटे पाँच को हम क्या लिख सकते हैं, पॉइंट टू लिख सकते हैं, ठीक है ना, पॉइंट टू। और एक बटे चार को हम क्या लिखते हैं, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव, बिल्कुल। और एक बटे तीन को हम क्या लिखते हैं, ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री, ठीक है। एक बटे तीन को हम क्या लिखते हैं, ज़ीरो पॉइंट थ्री थ्री, और एक बटे दो को क्या लिखते हैं, ज़ीरो पॉइंट फाइव ज़ीरो। तो इस, इस हिसाब से भी आप देख सकते हैं कि कौन कितना बड़ा है, ठीक है ना। तो ये हमारा पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो ठीक है, अगर आपको अगर आपको जो मैंने टेस्ट प्रोवाइड किया था उसके कोई किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप बता दीजिएगा, आप बता दीजिएगा, उसको हम क्या करेंगे, एक सेपरेट वीडियो बना के सॉल्व करके उसको दिखा देंगे, ठीक है ना। तो कैसी लगी आज की वीडियो? आप लोग एकदम रिवीजन मोड पे देखिए, कोई भी क्लास छोड़िए मत, कम से कम एक बार उससे गो थ्रू हो जाइए, उसको एक बार देख लीजिए क्लास को, जिसकी वजह से आपका रिवीजन हो जाए। और जो लोग जो लोग क्या कर रहे हैं, जो लोग आ, मतलब ठीक है जिनको आता है वो भी एक बार क्लास को देख लें। क्लास देखने से क्या होगा, उनका मल्टीपल टाइम रिवीजन होगा और जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना ज़्यादा आपको एग्जाम में ये चीज़ें याद रहेंगी, ठीक है। तो इसी के साथ आज की रिवीजन क्लास यहीं पे समाप्त करते हैं। कल मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ जो है अल्फ़ाबेटिकल सीरीज़, और बहुत ही धमाकेदार तरीके से उसे हम बोर्ड पे स्टार्ट करेंगे। इसी के साथ आज मैं अनिकेत पांडे आप लोगों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद।